दोस्तों इस साल सैमसंग मार्केट में आग लगा देगा। Samsung Galaxy S twenty four series coming soon है और उसके बीच में सैमसंग ने मिड रेंज में एक नया फाइव जी फोन को लॉन्च कर दिया है। इसका नाम है Samsung Galaxy A twenty five five G. Eight G B one twenty eight G B variant मेरे पास है और इसका प्राइस है ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज। इसको मैं ऑफलाइन स्टोर से खरीदा हूँ और पिछले पांच दिनों से लगातार यूज भी कर रहा हूँ और इतने दिनों में मुझे पता चल गया इस फोन में क्या क्या चीज अच्छी है और क्या क्या चीज बुरी है। ये सब कुछ मैं आपको डिटेल में बताऊंगा इस वीडियो में। अगर आप ये वीडियो एंड तक देख लेते हो तो वीडियो के बीच में मैं आपको एक बोनस टिप्स दूंगा जो आपकी बहुत ही काम में आने वाला है। तो शुरुआत करता हूं अनबॉक्सिंग से। इसके बॉक्स में सिर्फ दो चीज मिसिंग है, चार्जर और टीपू केस। ये दो छोड़कर दोस्तों सब कुछ इसके बॉक्स में मिल जाता है। अगले साल में बॉक्स में आपको जो मिल रहा था इस साल में भी आपको सेम मिलेगा। बाकी दोस्तों इसका डिजाइन जो है हर किसी को पसंद आएगा। पीछे से फोन देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। इसकी बैक पैनल में छोटी छोटी डॉट है जो देखने में बहुत ही प्यारा सा लगता है। मेरे पास येलो कलर है, बाकी ये फोन और दो कलर में आता है। आपको जो कलर पसंद है आप उसके तरफ देख सकते हो। इसका फ्रेम बहुत ज्यादा मोटा है, पॉलीकार्बोनेट का बना हुआ है। बैक पैनल भी पॉलीकार्बोनेट का बना हुआ है, लेकिन बैक पैनल जो है वो हल्का सा ग्लॉसी फिनिशिंग के साथ आता है। ये फोन अदर्स फोन से थोड़ा सा भारी है भाई, एक सौ अट्ठानवे ग्राम तक पहुंच जाता है। मोटा फ्रेम और ज्यादा वेट की वजह से वन हैंड फील मुझे खास नहीं लगा है। फोन की राइट साइड में volume up and down button है और एक पावर बटन है जिसमें फिंगरप्रिंट सेंसर है। दोस्तों इस प्राइस में देखा जाए तो हर कोई फोन में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है, तो इसमें फिंगरप्रिंट सेंसर देना चाहिए था। साइड माउंट फिंगरप्रिंट सेंसर का जो स्पीड है वो मुझे एवरेज लगा है। फोन के ऊपर में सेकेंडरी माइक्रोफोन है और लेफ्ट साइड में है सिम ट्रे, इसमें हाइब्रिड सिम स्लॉट मिलता है। अच्छी बात है दोस्तों इसमें three point five M audio jack मिल जाता है। अभी के टाइम में पच्चीस हजार के आसपास में जो सारा फोन आता है उसमें three point five M audio jack नहीं मिलता है, तो सैमसंग वालों ने यहाँ पर अच्छा काम किया है। उसी के साथ प्राइमरी माइक्रोफोन, टाइप सी का पोर्ट और स्पीकर मिलता है। अच्छी बात है दोस्तों इस फोन में आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर मिलेगा। सबसे पहले आप साउंड क्वालिटी सुन लीजिए, बहुत ज्यादा लाउड है और डुअल स्टीरियो स्पीकर का जो मजा है ना वो नेक्स्ट लेवल है। इसके पीछे में जो कैमरा सेटअप है ना वो पिछले साल में जैसा स्टाइल में आया था सेम स्टाइल में इस बार भी आया है। पीछे ट्रिपल कैमरा सेटअप के साथ एक एल ई डी फ्लैश लाइट है। बाकी इसका बिल्ड क्वालिटी बहुत ज्यादा मजबूत है दोस्तों, बैक पैनल पीछे से दबता नहीं है और पांच दिनों से मैं यूज कर रहा हूँ, एक भी क्रैशेस वगैरह नहीं आया है। ये फोन पीछे से देखने में जितना सुंदर लगता है फ्रंट साइड से देखोगे तो बहुत ही बुरा लगेगा आपको, क्योंकि दोस्तों ये फोन नॉच के साथ आता है। देखो भाई प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो इसमें सेंटर पंच होल डिस्प्ले देना चाहिए था और डिस्प्ले का बेजल और चेन जो है ना वो बहुत ज्यादा मोटा रखा है। ये दो चीज मुझे पसंद नहीं आया और आपको भी नहीं आएगा। लेकिन दोस्तों डिस्प्ले का जो साइज है ना वो बड़ा रखा है और बड़ा डिस्प्ले में तो बहुत सारी फायदा रहता है। सिक्स पॉइंट फाइव इंच एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले है दोस्तों और सुपर एमोलेड डिस्प्ले का जो क्वालिटी है ना वो नेक्स्ट लेवल है। वो भी सैमसंग का डिस्प्ले है, ये आपको याद में रखना होगा।
दोस्तों इसमें जब आप मूवी या वीडियो देखोगे, देखने का जो मजा है ना वो बहुत ही अच्छा है दोस्तों। इसमें कलर जो है बैलेंस आता है, ऐसा नहीं है कलर को ज्यादा बूस्ट वगैरह कर देता है, जो ब्लैक कलर है ना वो डीप दिखाई देता है। लेकिन सबसे बुरी बात है इसमें आप फोर के वीडियो नहीं देख सकते हो। यूट्यूब पर आप मैक्सिमम फुल एच डी में वीडियो देख सकते हो। बाकी इसमें जो वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है वो प्रॉपर में काम करता है। जब आप यूज करोगे स्मूथनेस बराबर फील होता है, ब्राइटनेस भी अच्छा रखा है। आउटडोर पर डायरेक्ट सनलाइट में इसको आप आराम से यूज कर सकते हो। वन थाउजेंड निट्स का जो पीक ब्राइटनेस है ना, यहाँ पर कुछ भी दिक्कत नहीं होता है। लेकिन इसके डिस्प्ले में जो सबसे बड़ा major problem मुझे देखने को मिला है जो है दोस्तों, इसका डिस्प्ले बहुत ज्यादा फ्लिकरिंग करता है। और आप तो समझदार हो, आपको पता है जो फोन का डिस्प्ले ज्यादा फ्लिकरिंग करता है वो आंखों के लिए हार्मफुल रहता है। अब इतने देर से वीडियो देख रहे हो, आपको एक बोनस टिप्स तो मिलना चाहिए। दोस्तों अगर आप एक नया फोन लेने के लिए प्लानिंग कर रहे हो और आपके पास क्रेडिट कार्ड वगैरह नहीं है, आपको चाहिए डिस्काउंट पे फोन, तो स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर आप कॉल कर सकते हो। मोबाइल वर्ल्ड आपके लिए हाजिर है, हर शॉपिंग में आपको ज्यादा डिस्काउंट मिलेगा। तो क्या सोच रहे हो, स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर आप कॉल कर लीजिए। दोस्तों सबके मन में एक ही क्वेश्चन रहता है, सैमसंग का जो परफॉर्मेंस है वो इतना अच्छा नहीं होता है। दोस्तों इसको मैं पांच दिनों से यूज कर रहा हूँ, इसका परफॉर्मेंस कैसा है मुझे पता चल गया है, मैं आपको बताता हूँ। इसमें सैमसंग का खुद का चिपसेट है एक्सिनोस ट्वेल्व हंड्रेड एटी, जो कि फाइव नैनोमीटर पर बना हुआ है। खैर इसमें मैंने अंतुतु को रन किया था और मेरे टेस्टिंग में four lakh seventy eight thousand plus AnTuTu score आया है। दोस्तों मैं पहले एक बात क्लियर कर देता हूँ, ये फोन गेमर के लिए नहीं है दोस्तों। फिर भी अगर आप एक कैजुअल गेमिंग करना चाहते हो तो बी जी एम ए जैसा गेम आप थर्टी एफ पी एस में खेल पाओगे, वो भी स्मूथली प्ले नहीं होता है दोस्तों। थर्टी एफ पी एस दिखा रहा है, लेकिन जब आप गेम खेलोगे आपको ट्वेंटी एफ पी एस के आसपास में मिलेगा। और अगर आप लॉन्ग टाइम तक गेम खेलोगे तो ये फोन अटक अटक के चलता है, तो गेमिंग एक्सपीरियंस इसमें बहुत ही बेकार की आता है। हाँ, अगर आप लूडो गेम, कैरम वगैरह खेलना चाहते हो या तीन पत्ती वगैरह खेलना चाहते हो तो ये फोन आपके लिए ठीक ठाक होगा। हाल फिलहाल में तो इसमें मुझे हीटिंग इशू नहीं मिल रहा है। दोस्तों इस फोन को मैं पिछले पांच दिनों से लगातार हेवी यूज करने के लिए कोशिश किया दोस्तों। ये फोन नॉर्मल यूज में स्मूथली काम करता है, लेकिन अगर आप एक साथ में मल्टीपल ऐप में काम करने के लिए कोशिश करोगे तो थोड़ा बहुत यहाँ पर लैग करता है। ये मुझे देखने को मिला है, मैं आपके साथ ऑनेस्टली शेयर कर रहा हूँ। बाकी इसका आप ऐप ओपनिंग देख लीजिए, बहुत ज्यादा फास्ट है, टैप कर रहा हूँ तुरंत ओपन हो रहा है। ऐप ओपन ऐप क्लोज में जो एनिमेशन है यहाँ पर आपको स्मूथनेस बराबर मिलता रहेगा। इसमें L P D D R four X का रैम है और U F S two point two का स्टोरेज टाइप है। रैम मैनेजमेंट सैमसंग की हर फोन में अच्छा रहता है, इस फोन में भी दोस्तों मक्खन की तरह मिलता है। ओवरऑल दोस्तों अगर आप एक नॉर्मल यूजर हो तो ये फोन आपके लिए परफेक्ट होगा, इसका परफॉर्मेंस आपको बहुत ज्यादा खुश कर देगा। वेल दोस्तों इस फोन में जो चीज मुझे सबसे अच्छा लगा है वो है इसकी कैमरा। ये फोन पीछे की तरफ ट्रिपल कैमरा सेटअप लेकर आता है। प्राइमरी जो सेंसर है फिफ्टी मेगापिक्सल, एट मेगापिक्सल का अल्ट्रावाइड सेंसर और एक टू मेगापिक्सल। इसका जो सेल्फी कैमरा है थर्टीन मेगापिक्सल। इसके बैक कैमरा से आप शानदार फोटो ले सकते हो दोस्तों, ये मेरा बात नहीं है, अब फोटो सैंपल देख लीजिए। स्काई का कलर को ये फोन कितनी अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज कर रहा है। उसी के साथ पेड़ पौधा का कलर देख लीजिए, एक्यूरेट यहाँ पर नेचुरल कलर मिलेगा, ऐसा नहीं है कलर को बहुत ज्यादा बूस्ट करता है, कलर को बहुत ज्यादा छेड़छाड़ करता है। स्किन टोन का कलर को भी अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज करता है। और यहाँ पर फोटो में दोस्तों देखो यार, जूम करने के बाद फटता नहीं है, डिटेलिंग मस्त आता है। फोटो के पीछे की तरफ जो डायनामिक रेंज है उसको भी बढ़िया तरीके से मैनेज कर लेता है। बैक कैमरा से ऑटो फोकस भी इसका फास्ट है, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। बाकी जब मैंने पोर्ट्रेट मोड में फोटो क्लिक किया दोस्तों, बैकग्राउंड को बहुत ही अच्छी तरीके से ब्लर कर लेता है। एज डिटेक्शन और पोर्ट्रेट मोड में भी डायनामिक रेंज को अच्छी तरीके से मैनेज कर लेता है। यहाँ पर कुछ भी दिक्कत नहीं है, इसका बैक कैमरा शानदार है दोस्तों इस प्राइस में। एट मेगापिक्सल का जो अल्ट्रा वाइड सेंसर है उसका भी फोटो सैंपल आप यहाँ पर देख लीजिए, एट मेगापिक्सल के हिसाब से डिटेलिंग मस्त आता है। बाकी इसमें जो सेल्फी कैमरा मिलता है वो भी इतना बुरा नहीं है। डे लाइट में बहुत ही अच्छा फोटो क्लिक करता है, फोटो में अच्छा डिटेलिंग भी मिल जाएगा। फोटो के पीछे की तरफ जो डायनेमिक रेंज है उसको भी अच्छी तरीके से मैनेज करता है। यहाँ पर स्किन टोन का कलर भी देख लीजिए, बैलेंस कलर लेकर आता है, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जब आप नाइट में फोटो क्लिक करोगे दोस्तों, यहाँ पर सेल्फी कैमरा आपको बहुत ही बुरा लगेगा। यहाँ पर डिटेलिंग का कमियां जो है बहुत ज्यादा महसूस होता है। मुझे लग रहा है इसका सेल्फी कैमरा मेगापिक्सल कम है, इसलिए नाइट में इतना अच्छा काम नहीं करता है। लेकिन इसका बैक कैमरा नाइट में बहुत ही अच्छा काम करता है दोस्तों। यहाँ पर फोटो में डिटेलिंग देख लीजिए, मैंने बहुत सारी फोटो ऐसे खींचा, फोटो के पीछे में लाइट है फिर भी मेरा फेस को बहुत ही अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज कर लेता है। वीडियोग्राफी के मामले में ये फोन भी मस्त है। इसके बैक कैमरा से आप फोर के में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो, वो भी थर्टी एफ पी एस में। सेल्फी कैमरा से आप फुल एच डी में थर्टी एफ पी एस में वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो। हाँ दोस्तों, एक स्टेबल वीडियो रिकॉर्ड करता है, स्टेबलाइजेशन वगैरह सब कुछ अच्छा मिल जाता है, ऑटो फोकस भी बढ़िया है। दोनों कैमरा से आप शानदार वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। अगर आपको अभी तक समझ में नहीं आ रहा है इसका कैमरा कैसा है, तो इसका कैमरा मैंने डिटेल में रिव्यू किया मेरे सेकंड चैनल में, वो वीडियो आप देख सकते हो, वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन पर है। हाल फिलहाल में ये फोन लेटेस्ट एंड्रॉइड फोर्टीन में रन हो रहा है और सैमसंग ने प्रॉमिस किया है इसमें चार साल का एंड्रॉइड अपडेट और पांच साल का सिक्योरिटी पैच अपडेट मिलेगा। और इसमें सैमसंग का latest U I one U I six है। वन you आई में दोस्तों थोड़ी बहुत आपको प्री इंस्टॉल ऐप देखने को मिलेगा। हाल फिलहाल में मुझे एड्स वगैरह नहीं देखने को मिला है, लेकिन जो प्री इंस्टॉल ऐप आता है ना उसको आप अनइंस्टॉल कर सकते हो। बहुत ही अच्छा अच्छा फीचर्स आता है। और सिक्योरिटी के मामले में सैमसंग तो एक नंबर है दोस्तों, इसमें नॉक्स सिक्योरिटी भी आता है, तो आपका फोन को ज्यादा सिक्योर करने के लिए सिक्योर फोल्डर को आप यूज कर सकते हो। बाकी इसमें आप चुपके से कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हो, सारे इंपॉर्टेंट फाइव जी बैंड्स का सपोर्ट भी है। ये फोन ओ टी जी को सपोर्ट करता है। वेल दोस्तों, अभी आप जानना चाहते हो इसका बैटरी बैकअप कैसा है। इसमें फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है, लेकिन इनबॉक्स चार्जर नहीं आता है। ट्वेंटी फाइव वाट का एडाप्टर को सपोर्ट करता है जो आपको बाहर से लेना होगा। लेकिन दोस्तों इसका जो बैटरी बैकअप ना हाल फिलहाल में मुझे सुपर मिल रहा है। मैं दिन में एक बार चार्ज करता हूँ, सारे दिन का बैटरी बैकअप मुझे दे रहा है दोस्तों, कुछ भी दिक्कत नहीं है। हाँ, फाइव जी नेटवर्क में हर फोन की तरह इसमें भी आइडियल बैटरी दिन थोड़ा सा ज्यादा होता है। हाल फिलहाल में मुझे टेन परसेंट के आसपास में मिल रहा है। अब फाइनल कंक्लूजन की बात करते हैं, इस Samsung Galaxy A twenty five को खरीदना चाहिए कि नहीं। दोस्तों इसका eight G B one twenty eight G B variant का प्राइस है ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज। और स्पेसिफिकेशन की तरफ देखा जाए, मुझे लग रहा है दोस्तों ये फोन ओवर प्राइस में लॉन्च हुआ है, इसका प्राइस ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज होना चाहिए था।
अगर आप एक नॉर्मल यूजर हो, अगर आपको चाहिए कि ऐसा फोन जो अगले तीन चार साल तक आराम से चलता रहे, अगर आप आपका मम्मी पापा को गिफ्ट करना चाहते हो तो ये फोन आपके लिए ठीक होगा। नहीं तो दोस्तों इस प्राइस रेंज में बहुत सारे फोन आता है जो इससे भी बेहतरीन डिजाइन लेकर आता है, इससे भी बेटर डिस्प्ले लेकर आता है, इससे भी बेटर परफॉर्मेंस लेकर आता है और फास्ट चार्जर के साथ भी आता है। अब उसके तरफ देख सकते हो। फिर भी दोस्तों आपको क्या लग रहा है Samsung Galaxy A twenty five कैसा है आपके हिसाब से, आप मुझे कमेंट में जरूर बता सकते हो। दोस्तों इसको मैंने खुद के पैसे से खरीद कर रिव्यू कर रहा हूँ। इसमें जो चीज अच्छा है, जो चीज बुरा है, सब कुछ मैंने ऑनेस्टली बता दिया। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगा है तो एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़े रहिए। हो सके तो ये वीडियो आपके रिश्तेदार और दोस्त के साथ भी शेयर कर देना, उसका और मेरा दोनों का मदद होगा। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों।